सभी को नमस्कार। मैं sandeep sharma, assistant professor in physics, Radheshyam R Morarka government college Jhunjhunu, इस लेक्चर सीरीज़ mathematical physics में आप लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूँ। इस सीरीज़ में हम बात करेंगे mathematical physics से कुछ कंटेंट्स के बारे में, जैसे curvilinear coordinate systems, tensors, different functions and Fourier series, theory of relativity, relativistic dynamics, relativistic electrodynamics, some type of special functions, second order differential equations and boundary value problems के बारे में। ये पेपर जैसा कि आपको पता है आपके बीएससी सेकेंड ईयर में चलता है और कंपटीशन की दृष्टि से भी ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है। तो आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ topic, starting topic mathematical physics का, जिसका नाम है वक्र रेखीय निर्देश तंत्र या कर्विलिनियर कोऑर्डिनेट सिस्टम। <laughs> जैसा कि हम सब जानते हैं कि फिजिक्स में या मैकेनिक्स में या स्पेस में किसी भी पार्टिकल की पोजीशन को रिप्रेजेंट करने के लिए एक फ्रेम ऑफ रेफरेंस की आवश्यकता होती है। मींस किसी भी पार्टिकल की एब्सोल्यूट पोजीशन या निरपेक्ष अवस्था कभी भी परिभाषित नहीं की जा सकती। किसी भी कण की अवस्था को व्यक्त करने के लिए हमेशा एक निर्देश बिंदु की आवश्यकता होती है। जैसे हम एग्जाम्पल कहें कि भाई कोई गाड़ी है जिसकी स्पीड मैं कहना चाहूँ कि भाई 60 किलोमीटर पर आवर है, 60 किलोमीटर पर आवर है, किसके कॉरस्पॉन्डिंग? उस ऑब्जर्वर के कॉरस्पॉन्डिंग जो पृथ्वी के ऊपर स्थिर खड़ा है। इसका मतलब गाड़ी की स्थिति को व्यक्त करने के लिए आपको किसकी आवश्यकता पड़ी? एक निर्देश बिंदु को आपको परिभाषित करना पड़ा। तो स्पेस में किसी भी कण की अवस्था को व्यक्त करने के लिए हमेशा एक निर्देश तंत्र की आवश्यकता होती है। ये निर्देश तंत्र मुख्यतः तीन प्रकार के, जो हम कहते हैं कार्तीय निर्देश तंत्र, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम, गोलीय निर्देश तंत्र, स्फेरिकल कोऑर्डिनेट सिस्टम, बेलीय निर्देश तंत्र, सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट सिस्टम। और इन तीनों कोऑर्डिनेट सिस्टम को हम प्राप्त कर सकते हैं वक्र रेखीय निर्देश तंत्र या कर्विलिनियर कोऑर्डिनेट सिस्टम से। यहाँ हमने एक छोटा सा कंपैरिजन इनका बनाया है। कार्तीय निर्देश तंत्र में अपन कहते हैं, कहते हैं कि भाई तीन तरह के डायरेक्शन होती हैं, एक्स डायरेक्शन, वाई डायरेक्शन और जेड डायरेक्शन। एक्स दिशा में यूनिट वेक्टर होता है आई कैप, वाई दिशा में यूनिट वेक्टर होता है जे कैप और जेड दिशा में यूनिट वेक्टर होता है के कैप। किसी भी पॉइंट पी के कोऑर्डिनेट डिनोट किए जाते हैं एक्स, वाई और जेड से। ठीक है, एक्स, वाई और जेड से हम डिनोट कर सकते हैं। एक्स और वाई मिलकर, एक्स और वाई मिलकर जो प्लेन बनाएँगे वो प्लेन कौन सा प्लेन कहलाएगा? एक्स वाई प्लेन कहलाएगा। इसी तरीके से वाई और जेड मिलकर जो प्लेन बनाएँगे वो कौन सा प्लेन कहलाएगा? वाई जेड प्लेन कहलाएगा। इसका मतलब एक्स वाई प्लेन और वाई जेड प्लेन, इन दोनों के इंटरसेक्शन से कौन सी एक्सिस मिलेगी? वाई एक्सिस मिलेगी। ठीक है, इसी तरीके से वाई और जेड मिलकर जो प्लेन बनाते हैं वो वाई जेड प्लेन कहलाएगा। एक्स और जेड मिलकर जो प्लेन बनाएँगे वो एक्स जेड प्लेन कहलाएगा। इन दोनों प्लेन्स के इंटरसेक्शन से कौन सी डायरेक्शन मिलेगी? जेड डायरेक्शन मिलेगी। और इसी तरीके से हम तीसरी डायरेक्शन एक्स को भी हम डिफाइन कर सकते हैं। पॉइंट पी का पोजीशन वेक्टर जो हम डिफाइन करते हैं, पोजीशन वेक्टर हम क्या कहते हैं कि भाई R vector equals to, if R is position vector then we can define r vector equals to i cap x plus j cap y plus k cap z. Means position vector r can be defined as a function of x, y and z. That means r क्या लिख सकते हैं हम? R को हम डिफाइन कर सकते हैं फंक्शन की टर्म में x, y और z के। इसी तरीके से वक्ररेखीय निर्देश तंत्र जो है वो किसी भी थ्री डायमेंशनल स्पेस में तीन वक्र पृष्ठ, वक्र पृष्ठ भी हो सकते हैं, समतल भी हो सकते हैं, जो किसी एक निश्चित बिंदु पर प्रतिच्छेद करते हैं। तो इसका मतलब त्रिविमीय समष्टि में, थ्री डायमेंशनल स्पेस में वक्ररेखीय निर्देश तंत्र तीन पृष्ठों जो किसी एक निश्चित बिंदु पर प्रतिच्छेद करते हैं का के समुच्चय द्वारा व्यक्त किया जाता है। ठीक है, जिसकी तीन तरह की अपनी डायरेक्शन अपन डिफाइन करते हैं। You one आ गया, you to आ गया और you three आ गया। तीनों जो हैं, you one आ गया, you to आ गया और you three आ गया, तीन तरह के निर्देशांक पृष्ठ हैं। You one और you to मिलकर कौन सा प्लेन बनाएँगे? U one U two plane बनाएँगे। इसी तरीके से you to you three मिलकर U two U three plane बनाएँगे और you one you three मिलकर U one U three plane बनाएँगे। जिस तरीके से एक्स वाई प्लेन में जेड कांस्टेंट होता है, वाई जेड प्लेन में एक्स कांस्टेंट होता है, एक्स जेड प्लेन में वाई कांस्टेंट होता है, उसी तरीके से U one U two plane में क्या कांस्टेंट होगा? You three constant होगा। ठीक है, इसी तरीके से U two plane, U two U three plane में you one constant होगा और U one U three plane में you to constant होगा। इसका मतलब तीन तरह के पृष्ठ आ गए। एक पृष्ठ तो वो आ गया जिसमें U three equals to C three, तीन कांस्टेंट हैं, C one C two C three, तीन अपन ने कांस्टेंट डिफाइन कर रहे हैं। तो इसका मतलब U three equals to C three, एक पृष्ठ तो ये आ गया, U one equals to C one दूसरा कांस्टेंट दूसरा पृष्ठ आ गया और U two equals to C two तीसरा निर्देशांक पृष्ठ आ गया। किन्हीं भी दो पृष्ठों के प्रतिच्छेदन से बनने वाली वक्र रेखा जो है वो निर्देशांक रेखा कहलाती है। मतलब you one C one और you three C three, इन दोनों के प्रतिच्छेदन से, इनके इंटरसेक्शन से कौन सा निर्देशांक रेखा मिलेगी? You to मिलेगी। इसी तरीके से U one equals to C one, U two equals to C two, इन दोनों के प्रतिच्छेदन से कौन सी निर्देशांक रेखा मिलेगी? You three मिलेगी। U two equals to C two और U three equals to C three के प्रतिच्छेदन से कौन सी निर्देशांक रेखा? You one निर्देशांक रेखा हमें प्राप्त होती है। ठीक है, तो जिस तरीके से हमने पोजीशन वेक्टर को डिफाइन किया, अगर मैं एक इंटर रिलेशन बताना चाहूँ Cartesian coordinate system X Y Z और Curvilinear coordinate system u one u two u three. तो जिस तरीके से कार्तीय निर्देश तंत्र में किसी कण के निर्देशांक एक्स वाई जेड द्वारा व्यक्त किए जाते हैं, उसी तरीके से कर्विलीनियर कोऑर्डिनेट सिस्टम में किसी बिंदु के निर्देशांक u one, u two, u three द्वारा व्यक्त किए जाते हैं। अब इन निर्देश तंत्रों के मध्य यदि संबंध व्यक्त करना है तो हम क्या कह सकते हैं कि भाई कार्तीय निर्देश तंत्र में किसी भी बिंदु का निर्देशांक है उसको u one, u two, u three के फलन के रूप में व्यक्त किया जा सकता है। इसी तरीके से y को u one, u two, u three के फलन के रूप में व्यक्त किया जाता है और इसका रेसिप्रोकल है वो भी डिफाइन किया जा सकता है। Means u one, u two, u three को कार्तीय निर्देशांकों के निर्देशांक, कार्तीय निर्देश तंत्र के निर्देशांक एक्स वाई जेड के के फलन के रूप में व्यक्त किया जा सकता है। तो वक्र रेखीय निर्देश तंत्र है वो अपने तीन वक्र पृष्ठों के प्रतिच्छेदन द्वारा प्राप्त होता है। वक्र रेखीय निर्देश तंत्र में किसी कण के निर्देशांक जो हैं, किसी भी बिंदु P के निर्देशांक जो हैं वो u1, u2 तथा u3 द्वारा व्यक्त किए जाते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं orthogonal curvilinear coordinate system and scale factor, लांबिक वक्र रेखीय निर्देश तंत्र तथा स्केल गुणक। यदि वक्र रेखीय निर्देश तंत्र के निर्देशांक पृष्ठ परस्पर अभिलंबवत काटते हैं, यानी परपेंडिकुलरली अगर इंटरसेक्ट करते हैं, तो ये निर्देश तंत्र क्या कहलाता है? लांबिक वक्र रेखीय निर्देश तंत्र कहलाता है। इसका मतलब तीन जो निर्देशांक पृष्ठ थे u one equals to C one, u two equals to C two and u three equals to C three, अगर तीनों निर्देशांक पृष्ठ हैं एक दूसरे के को, को अगर परस्पर लंबवत मतलब 90 डिग्री पर अगर इंटरसेक्ट करते हैं तो तो वक्ररेखीय निर्देश तंत्र लांबिक वक्ररेखीय निर्देश तंत्र कहलाता है। और इस लांबिक वक्ररेखीय निर्देश तंत्र में किसी भी बिंदु के निर्देशांक हैं, किसी बिंदु के निर्देशांक लांबिक वक्ररेखी निर्देशांक कहलाते हैं। जैसा कि हमने पहले भी कहा था, किसी भी कण का पोजीशन वेक्टर है उसको हम क्या कर सकते हैं, व्यक्त कर सकते हैं। वक्ररेखीय निर्देश तंत्र में किसी भी कण के पोजीशन वेक्टर को u one, u two, u three के फलन के रूप में व्यक्त किया जा सकता है। यदि हम डिफरेंशियल करें इसका एग्जैक्ट डिफरेंशियल डी आर सदिश equals to delta del R सदिश upon del u one, del R upon del u two और del R upon del u three और डी यू थ्री आ गया। ठीक है, del R upon del u one किसको मेंशन करेगा, पोजीशन वेक्टर आर में परिवर्तन व्यक्त करेगा किसके सापेक्ष, you one के सापेक्ष। Del R by del u two परिवर्तन कर व्यक्त करेगा you to के सापेक्ष, और del R by del u three position vector में चेंज को डिफाइन करेगा कौन सी डायरेक्शन में, you three direction में चेंज को डिफाइन करेगा। ठीक है, del R upon del u one को अपन डिफाइन करते हैं बी वन से, del R upon del u two को डिफाइन करते हैं बी टू से, और del R upon del u three को डिफाइन करते हैं हम बी थ्री से। ये B one, B two, B three अपने पास क्या कहलाते हैं, ये कहलाते हैं बेस वेक्टर कहलाते हैं।
ये जो निर्देशांक पृष्ठ हमने बताया था वक्र रेखीय था, है ना, वक्र के रूप में था, तो इस दिशा जो थी अपने पास हर बिंदु पर चेंज होती है, तो हमने एक स्पर्श रेखा अपन ट्रेस करते हैं और स्पर्श रेखा की जो दिशा है वो इस आधार सदिश की दिशा को व्यक्त करती है। इसका मतलब आधार सदिश की दिशा जो U one, U two, U three वक्र जो हैं उनके ऊपर क्या स्पर्श रेखीय दिशा में होती है और इन स्पर्श रेखीय दिशा में एकांक सदिश E one cap, E two cap तथा ई थ्री कैप द्वारा व्यक्त किए जाते हैं। अब किसी भी सदिश राशि को व्यक्त करने के लिए दो चीज़ों की आवश्यकता होती है, एक तो सदिश राशि का परिमाण और उसके दूसरी उसकी दिशा। आधार सदिश का परिमाण है वो डिफाइन करता है किसको, स्केल गुणक को, जो अपने टॉपिक की हेडिंग है। That means scale factor can be defined as the magnitude of base vector. तो B I vector equals to del R upon del U one equals to E one cap H one. E one cap है वो बेस वेक्टर की डायरेक्शन को डिफाइन करेगा, एच वन है वो बेस वेक्टर के मैग्नीट्यूड को डिफाइन करेगा। आई की वैल्यू क्या हो जाएगी, I equals to one two three, I equals to one, that means value आ जाएगी B one, B one equals to H one E one cap, B two equals to H two E two cap और B three equals to H three E three cap. तो इन आधार सदिशों का परिमाण है वो स्केल गुणक को परिभाषित करता है, जिन्हें हमने व्यक्त किया H one, H two, H three से। और आधार सदिश की दिशा वक्र पृष्ठों पर खींची गई स्पर्श रेखाओं के द्वारा व्यक्त की जाती है। इन स्पर्श रेखाओं इन दिशाओं में एकांक सदिश व्यक्त किए जाते हैं E one, E two, E three द्वारा। तो वक्र रेखीय निर्देश तंत्र में किसी कण के निर्देशांक U one, U two, U three द्वारा व्यक्त किए जाते हैं और आधार सदिश की दिशा व्यक्त की जाती है E one cap, E two cap तथा ई थ्री कैप द्वारा। ठीक है, इसके बाद हम बात करेंगे हमारे नेक्स्ट लेक्चर में। And a message from my side, मेरी तरफ से आप लोगों के लिए एक मैसेज है कि खुद पर आत्मविश्वास ही जीवन में आपको आगे बढ़ाता है, तो खुद पर विश्वास बनाए रखिए। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.